हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत कम तेल में बना और बहुत सारी सब्जियों से भरपूर इतना tasty और चटपटा नाश्ता कि इसके आगे मैगी और चाउमीन भी फेल है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ namkeen vermicilli की रेसिपी, मतलब कि namkeen seviyan की रेसिपी। इतनी ज़्यादा tasty और झटपट बन जाने वाली रेसिपी है और खाने में इतनी tasty और मज़ेदार, एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये tasty और हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक छोटी चम्मच घी और गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है। जब घी इसमें मेल्ट हो जाएगा बहुत अच्छे से, तब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डाल देंगे दो कप के जितनी मैंने यहाँ पे vermicilli ली है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने राइस वाली vermicilli ली है, आप चाहें तो जो बॉम्बिनो वाली आती है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह। अब सारी सेवैयाँ को हम इस तरह से भून लेंगे जब तक कि ये अच्छे सी लाइट गोल्डन कलर की नहीं हो जाती है। बस ध्यान रहे कि आपको इसे जलाना नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। अगर आपको लगता है कि फ्लेम बहुत ज़्यादा हो रही है तो फ्लेम को लो कर लें और लो टू मीडियम रखते हुए इस तरह का एकदम गोल्डन कलर आ जाने तक आपको इसको फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर इस पे आ गया है। तो बस इससे ज़्यादा हम इसको रोस्ट नहीं करेंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक दूसरे बर्तन में खाली कर लेंगे। सेम कढ़ाई में अब मैंने गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है और इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच के जितना तेल। इस रेसिपी को बनाने के लिए तेल बहुत ही कम यूज़ होता है फ्रेंड्स, तो बस यहाँ पे मैं इतना ही तेल डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा तेल इसमें नहीं ऐड करेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच के जितना जीरा, आधा चम्मच मैं यहाँ पे काली सरसों के दाने डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को कुछ सेकंड के लिए तेल में चटक जाने देंगे। जीरा और सरसों की जब चटचटाने की आवाज़ आएगी तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक प्याज यहाँ पे जिसको मैंने बारीक काट के ले लिया है, ये इसमें ऐड कर देंगे और प्याज को हमें कुछ सेकंड के लिए इसमें फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा भी हम प्याज को नहीं फ्राई करेंगे, बस तेल में मिक्स किया है। साथ ही डाल देंगे आधा कप मटर, एक गाजर को मैंने बारीक काट के लिया है, एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, तीन हरी मिर्चें बारीक काट के ली हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। आधा कप की जितनी मैंने बीन्स ली हैं और बीन्स को एकदम बारीक बारीक काटा है। आप चाहें तो अपनी पसंद की इसमें कोई भी सब्ज़ी और ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो अगर इनमें से कोई सब्ज़ी आपको नहीं पसंद है या आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आप इसमें से इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सारी सब्जियों को हम दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से प्याज के साथ फ्राई करेंगे, जिससे कि सब्जियों का हल्का सा कच्चापन निकल जाएगा और सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट होनी शुरू हो जाएंगी। तो दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे हम सारी सब्जियों को फ्राई कर लेंगे। जब सब्जियां एक बार अच्छे से फ्राई हो जाएंगी तब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ कड़ी पत्ते। इस तरह से मैंने पहले कड़ी पत्ते नहीं डाले थे क्योंकि कड़ी पत्ते जल जाते हैं और इस तरह से बाद में कड़ी पत्ते डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अब कड़ी पत्ता डालने के बाद फिर से हम इन सारी सब्जियों को कुछ देर के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे।
जब तक कि सब्ज़ियाँ हल्की सी गलनी शुरू नहीं हो जाती हैं। आप चाहें तो हल्की सी सब्जियों को ढक के भी पका सकते हैं। यहाँ पे सब्ज़ियाँ अब हल्की सी गल गई हैं तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी टमाटर। तो मैंने एक टमाटर लिया है बारीक कट के, मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के लिया है। अब टमाटर को एक बार सब्जियों के साथ अच्छे से बस मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले नमक ऐड कर रही हूँ, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे या फिर एक छोटा चम्मच भी आप ऐड कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्ची डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं यहाँ पे धनिया जीरा का पाउडर डाला है मैंने। साथ ही इसमें एक चम्मच भर के डाल देंगे किचन किंग मसाला। अगर आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन किचन किंग मसाला डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब सारे मसालों को दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे सब्जियों के साथ अच्छे से भून लेंगे। बस ध्यान रहे कि फ्लेम को लो रखें, नहीं तो जो हमारे सूखे मसाले हैं ना वो जल भी सकते हैं, क्योंकि अभी हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। तो बस दो से तीन मिनट के लिए सारे सूखे मसालों को यहाँ पे मैंने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने रोस्ट करके यहाँ पे सेवइयाँ रखी थी ना, वो डाल देंगे इसमें। अब सेवइयों के साथ बस एक बार सब्जियों को अच्छे से मिक्स करना है, भूनना नहीं है या कुछ भी नहीं करना, बस एक बार सारी सब्जियों के साथ इस तरह से आप सारी सेवइयाँ को मिक्स कर दें। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो दो कप सेवइयाँ के लिए मैं यहाँ पे चार कप पानी डाल रही हूँ। जिस भी बर्तन से नाप के आपने सेवइयाँ ली है उसका डबल आप इसमें पानी डाल दें। तो मैंने दो कप सेवइयाँ के लिए चार कप पानी डाला। अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। इस स्टेज पे आप चाहें तो नमक थोड़ा सा टेस्ट करके देख सकते हैं कि नमक कम या ज़्यादा है, तो अकॉर्डिंगली आप उसमें मिला सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और ढक के कुछ देर के लिए मतलब हाई फ्लेम पे पकाएंगे जब तक इसमें उबाल आना शुरू नहीं हो जाता है। जब इसमें उबाल आना शुरू हो जाएगा तो लो फ्लेम पे तब तक पका लेंगे जब तक इसका सारा पानी अच्छे से सूख नहीं जाता है। तो यहाँ पे इसको पकाते हुए 10 से 12 मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पे और आप देख सकते हैं यूँ पलटा से आप चला के देख लें, इस तरह से देखिए नीचे बिल्कुल भी पानी दिखाई नहीं दे रहा है ना, सारा पानी इसका बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है। अब हम क्या कर देंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ढक के 10 से 12 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ रखना है और ढक्कन ढक के इसको 10 से 12 मिनट के लिए इसी तरह से रख देना है। यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो गए हैं इसको रखे हुए और आप देख सकते हैं हमारी जो सेवइयाँ हैं बहुत अच्छे से बन के तैयार हो चुकी हैं। सारी सब्जियाँ इसमें अच्छे से गल गई हैं, पानी सारा सूख चुका है। अभी फ्रेंड्स मुझे थोड़ी जल्दी थी इसलिए मैंने ये ढक्कन यहाँ पे थोड़ा सा जल्दी खोल लिया है, लेकिन अगर आप इसको पूरे 10 से 15 मिनट रखेंगे ना तो यह जो आपकी सेवइयाँ हैं बिल्कुल बहुत ही अच्छे से एकदम खिली खिली बनेगी और जैसे जैसे ये ठंडी होगी ना ये और एकदम से अच्छी सी खिली खिली बन जाएगी। तो बस यहाँ पे ही हमारी सेवइयाँ रेडी हो गई है। लास्ट में हम क्या करेंगे, इसमें खूब सारे हरे धनिया की पत्ती डाल देंगे और एक नींबू का रस डाल देंगे। नींबू का रस इसमें ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस हरे धनिया की पत्ती और नींबू डाल के एक बार फिर से अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा बहुत कम तेल में बना बहुत सारी सब्जियों से भरपूर tasty और हेल्दी नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं या कभी भी हल्की फुल्की भूख में भी आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं।
तो बस अब जल्दी से इसे हम लोग सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस तरह से ये हेल्दी नाश्ते की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें, जिससे कि मैं कोई भी जब भी नई वीडियो डालूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। Thank you.